आज मैं आपसे chocolate ganache की recipe share करूंगी। हम इसे बिना chocolate के बनाएंगे। हम इसे cocoa powder से बनाएंगे। सिर्फ 5 मिनट में बनने वाला ये chocolate ganache आप किसी भी chocolate cake को डेकोरेशन करने के लिए यूज कर सकते हैं। बहुत ही आसान recipe है।
आपको मेरी ऐसी ही इजी एंड इंस्टेंट रेसिपीज पसंद आती है तो मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करिएगा और मेरे चैनल Nilisha's Kitchen को subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
Chocolate ganache बनाने के लिए एक सॉस पैन लिया है, उसमें हम हाफ कप इतना cocoa powder लेंगे। ये 60 ग्राम इतना cocoa powder है, हाफ कप इतनी शुगर ली है, ये 100 ग्राम इतनी शुगर है। 2 टेबल स्पून इतना हम कॉर्नफ्लोर लेंगे और 1 टेबल स्पून इतना वेनिला एसेंस डालेंगे। और उसके बाद मैं इसमें 1 कप इतना मिल्क डालूंगी। अब इन, इन सारे इंग्रेडिएंट्स को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए मैंने मिक्स कर लिया है। अब हम इसे पकाएंगे। सॉसपेन को गैस पे रख दिया है। गैस पे रखने के बाद हमें इसे कंटिन्यूस चलाते रहना है और हमारी जो गैस की फ्लेम है वो बिल्कुल लो रखना है। तो ये देखिए हमें इसे कंटिन्यूस चलाना है और हमारा chocolate ganache पकने लगा है। 2 मिनट के बाद आप देखेंगे कि हमारा ये जो गनाश है वो ठीक होने लगेगा, मतलब हमारा ये गनाश पक गया है और बनके तैयार है। अब मैं गैस की फ्लेम को ऑफ कर दूंगी और उसके बाद अब हम इसमें एक बटर क्यूब डालेंगे। मैंने छोटी सी बटर क्यूब डाली है, इससे हमारे chocolate ganache में अच्छी सी शाइनिंग आएगी। तो हमारा ये chocolate ganache बनके तैयार है। अब हम इसे ठंडा कर लेंगे। हमारा ये chocolate ganache ठंडा हो गया है। अब हम इसे एक बाउल में खाली कर लेंगे। तो आपने देखा होगा कि कितने आसानी से सिर्फ 5 मिनट में ही आप बिना chocolate से chocolate ganache इजीली घर पे बना सकते हैं। आप इसे किसी भी चीज में डेकोरेशन करने के लिए यूज कर सकते हैं। तो आपको मेरी ये आसान recipe पसंद आई है तो आप मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करिएगा और मेरे चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।